पूर्वी लद्दाख में जारी चीन की दादागिरी के खिलाफ अमेरिका ने बड़ा कदम उठाते हुए अपने सबसे विशाल युद्धपोत USS nimitz को अंडमान सागर में भेजा है। घातक मिसाइलों से लैस अमेरिकी विमानवाहक पोत निमित्ज़ नब्बे फाइटर जेट तीन हजार नौसैनिकों के साथ मलक्का स्ट्रेट के रास्ते अंडमान निकोबार के पास पहुंचा है। माना जा रहा है कि यह अमेरिकी विमानवाहक पोत भारत के साथ युद्धाभ्यास कर सकता है। पूर्वी लद्दाख में चीन के साथ जारी भारी तनाव के बीच अमेरिका ने अपने सबसे बड़े एयरक्राफ्ट कैरियर को हिंद महासागर में भेजकर ड्रैगन को सख्त संदेश दिया है। दरअसल यह अमेरिकी विमानवाहक पोत मलक्का स्ट्रेट के रास्ते अंडमान निकोबार द्वीप समूह पहुंचा है। यहां से चीन का सबसे ज्यादा समुद्री व्यापार होता है। मलेशिया और इंडोनेशिया के बीच स्थित इस सकरे रास्ते से ही तेल की सप्लाई चीन और जापान जैसे देशों को होती है। चीन ने अगर कोई दुस्साहस किया तो अमेरिका और भारत दोनों मलक्का स्ट्रेट में उसे घेर सकते हैं। अमेरिकी नौसेना का यह युद्धपोत भारतीय नौसेना के साथ मिलकर अंडमान सागर में नौसैनिक अभ्यास कर सकता है। यह वही अमेरिका है जिसने साल उन्नीस सौ इकहत्तर में बांग्लादेश मुक्ति संग्राम के दौरान भारत के खिलाफ अपना सातवां बेड़ा भेज दिया था, लेकिन अब समय बदल गया है। अमेरिकी युद्धपोत अभी दक्षिण चीन सागर और फिलीपींस के पास युद्धाभ्यास करके अंडमान सागर पहुंचा है। भारत अमेरिका का यह अभ्यास कुछ उसी तरीके से हो सकता है जैसे पिछले महीने indian navy ने जापान के साथ किया था। भारतीय नेवी ने अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में ड्रिल की है। इसमें हारपून मिसाइलों से lace aircraft A P eight I ने हिस्सा लिया था। यह P eight I aircraft America ने ही बनाया है। दरअसल हिंद महासागर में चीन की बढ़ती गतिविधियों पर लगाम लगाने के लिए अमेरिका ने अपने तीन एयरक्राफ्ट कैरियर को इस इलाके में तैनात किया है। वर्तमान में इनमें से एक U S S Ronald Reagan South China Sea में, जबकि दूसरा U S S Theodore Roosevelt Philippine सागर के आसपास गश्त लगा रहा है। वहीं अमेरिका के आक्रामक गतिविधियों से बौखलाया चीन बार बार युद्ध की धमकी दे रहा है। यही नहीं, अमेरिका से डरे चीन ने दक्षिण चीन सागर में अपने फाइटर जेट तैनात किए हैं। अमेरिका के सुपर कैरियर्स में USS nimitz को बहुत ताकतवर माना जाता है। परमाणु शक्ति से चलने वाले इस एयरक्राफ्ट कैरियर को अमेरिकी नौसेना में तीन मई उन्नीस सौ पचहत्तर को कमीशन किया गया था। यह कैरियर स्ट्राइक ग्रुप ग्यारह का हिस्सा है, जो अकेले अपने दम पर कई देशों को बर्बाद करने की क्षमता रखता है। तीन सौ बत्तीस मीटर लंबे इस एयरक्राफ्ट कैरियर पर एफ एटीन समेत नब्बे लड़ाकू विमान और हेलीकॉप्टर्स के अलावा तीन हजार से अधिक नौसैनिक तैनात रहते हैं। यह अमेरिका का सबसे पुराना एयरक्राफ्ट कैरियर है और इसकी अधिकतम रफ्तार अट्ठावन किमी प्रति घंटा है।
चीन के बढ़ते आक्रामक रुख को देखते हुए भारत के साथ अमेरिका, जापान और ऑस्ट्रेलिया हिंद महासागर में ड्रैगन को घेरने के लिए तैयार बैठे हैं। दरअसल ये चारों ही देश क्वाड के सदस्य हैं। विशेषज्ञों का कहना है कि चीन की नापाक गतिविधियों पर लगाम लगाने के लिए भारत, अमेरिका, जापान और ऑस्ट्रेलिया को क्वाड को एक सैनिक संगठन का रूप देना चाहिए। इसमें न्यूजीलैंड, दक्षिण कोरिया और वियतनाम को भी शामिल करने की मांग उठ रही है। इस समूह के गठन के बाद से ही चीन चिढ़ा हुआ है और उसका लगातार विरोध कर रहा है। लद्दाख में चल रहे सैन्य तनाव के बीच चीन का सरकारी अखबार ग्लोबल टाइम्स भारत को लगातार धमकी दे रहा है। साथ ही नसीहत दे रहा है कि भारत क्वाड से दूर रहे और गुट निरपेक्षता की अपनी नीति का पालन करे। अमेरिकी युद्धपोत के आने से भारत चीन और संबंधों में अब और तनाव बढ़ सकता है। नवभारत टाइम्स ऑनलाइन के लिए शैलेश शुक्ला की रिपोर्ट।